Cutting length of circular stirrup, यहाँ पे जो हमारा डाया रहेगा सर्कुलर stirrup का वो रहेगा 800 एम mm का, क्लियर कवर रहेगा 40 एम mm का, और जो स्टील यूज होगा जो stirrup का वो रहेगा उसका डाया रहेगा 8 एम mm का। क्लियर कवर 40 एम एम, क्लियर कवर 40 एम एम हो गया। बार ऑफ डाया 8 एम एम, यहाँ पे 8 एम एम है। यहाँ पे जो मेरा हुक रहेगा वो 135 एंगल पे है, यहाँ पे मेरा 135 पे, 90 डिग्री पे टू डी, 45 पे वन डी, डी बोले तो डाया ऑफ बार होता है। Formula circumference of ring C बराबर टू पाई आर. हमें यहाँ पे आर का वैल्यू चाहिए तो आर का फार्मूला होता है आर बराबर डी बाई टू। यहाँ पे जो मेरा रहेगा वो 800 एम एम है, यहाँ पे 800 हो गया, डी बराबर 800 माइनस टू, टू दोनों साइड क्लियर कवर, सी बोले clear cover minus two half of dia bar. यहाँ पे 800 यहाँ पे आ गया मेरा, दो दोनों साइड का क्लियर कवर हो गया। क्लियर कवर का जो साइज रहेगा वो 40 एम एम रहेगा। हाफ ऑफ डाया बार दोनों साइड का, हाफ ऑफ डाया बार 8 एम एम का है तो 4 एम एम का हो जाएगा। कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे 356 आएगा। फार्मूला ऑफ सर्कुलर रिंग, जो फार्मूला होगा वो two pi R plus two into ten D minus two into three D. यहाँ पे जो मेरा थ्री डी रहेगा, यहाँ पे मेरा जो एंगल है 135 पे है, ये मेरा जो एंगल बन रहा है उसका वो रहेगा थ्री डी, तो यहाँ पे थ्री डी लिया गया टू दोनों साइड का। और यहाँ पे जो मेरा टेन डी है, टू इंटू टेन डी, ये डी जो रहेगा dia of dia of bar रहेगा, और ये जो टेन डी रहेगा ये हुक का साइज रहेगा। यहाँ पे टू हो जाएगा, पाई का मान थ्री पॉइंट वन फोर हो जाएगा। आर यहाँ पे तीन सौ छप्पन एम एम है, यहाँ पे इसका वैल्यू रख दिया जाएगा, plus two ten D dia bar आठ एम एम का रहेगा, minus two three D dia bar आठ एम एम हो जाएगा। यहाँ पे हम कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा मेरा बाईस सौ पैंतीस प्लस यहाँ पे मेरा हो जाएगा एक सौ साठ माइनस अड़तालीस। यहाँ पे जब कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे मेरा आ जाएगा टोटल, मेरा यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा तेईस सौ सैतालीस एम एम। अगर इसे हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये मेरा हो जाएगा two point three four metre.